subscribe कीजिए Fk guru channel को और beal icon को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे Bakri plage क्या होता है, यानी PPR. इसके बारे में आज हम जानेंगे ये क्या होता है और कैसे बकरी को PPR होता है, इसके बारे में हम पूरा डिटेल जानेंगे। चलिए हम आगे, आप वीडियो देखते रहिए। PPR एक ऐसा बीमारी है, अगर आपके बकरी को पकड़ लेता है तो आपका बकरी चांसेस है कि 90% मरना ही, ही मरना है, उसमें बचने का चांस दस ही परसेंट होता है। अगर आपके बकरी को पकड़ा है तो कोशिश कीजिए कि उस बकरी को कहीं अपने फार्म से दूर रखने को। और पहली बात, एक और बात बता दूं मैं, कभी भी आप फार्म बनाएं एक अलग जगह बनाएं, क्योंकि गांव मोहल्ला के बीच में अगर फार्म बनाते हैं, मान लीजिए कोई एक बकरी या दो बकरी जिसके घर पे है, अगर उसको पकड़ लिया, उसके कारण आपके बकरी फार्म में भी उसका असर दिख सकता है, क्योंकि एक हवा नुमा बीमारी है। इससे कोशिश कीजिए कि अगर आप फार्म बनाते हैं तो अलग कहीं जो भीड़ भड़क्का एरिया ना हो उधर बनाएं तो अच्छा रहेगा। तो आइए उसको हम बकरी के बारे में जानते हैं, PPR के बारे में। तो ये बीमारी अगर पकड़ता है PPR आपके बकरी को, तो कोशिश कीजिए कि उसको जल्दी से जल्दी इलाज करा लें या तो फिर उस बकरी को आप मार दें, क्योंकि नहीं तो आपका फार्म में किसी को बकरी को और बकरी को पकड़ेगा, उससे क्या होगा, एक एक करके आपके पूरे बकरी को पकड़ लेता है। बाद में आपका फार्म यानी फार्म बर्बादी होना है, यानी बंद होना ही है, होना है। ये कोई भी आदमी बिजनेस करता है फ़ायदा के लिए करता है, लॉस के लिए नहीं। जब फ़ायदा के लिए आदमी करता है तो आदमी क्या है कि इस चीज़ पे ध्यान बहुत ही ज़रूरी है। सिर्फ मेहनत करने से नहीं होगा, इस चीज़ पे जानकारी भी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए ट्रेनिंग जो भी होता है, ट्रेनिंग लेना या और भी बकरी फार्म पे जाकर जानकारी लेना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए हम जानते हैं PPR के लक्षण। इसमें आपको बुखार होता है यानी फीवर। फीवर तो ऐसे नॉर्मल बकरी को एक, एक से लेके 103 तक नॉर्मल होता है, मगर उससे अगर ज़्यादा होता है तो अब उसको समझिए कि उसको बुखार कर लिया है। उसके बाद पतला दस्त होगा, नाक आँख से पानी निकलता है, मुंह में छाले हो जाते हैं, मुंह के अंदर भी छाले हो जाते हैं, जिससे बकरियां कुछ नहीं खा पाती है और उसे कमज़ोर होती है। उसके बाद अगर बात करते हैं इसके इलाज के बारे में, तो इसका इंजेक्शन होता है और कुछ एंटीबायोटिक दवा होती है। इंजेक्शन जो हो वो ध्यान दीजिए कि कम से कम अगर जहाँ से भी आप लेके आ रहे हो वो आइस में होना चाहिए।
होना चाहिए, क्योंकि अगर आइस में नहीं है तो वो दवा देने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो कोशिश कीजिए, या फिर आप मेडिकल स्टोर से लेकर आ रहे हैं तब भी आप आइस में लेकर आइए। जब उस जो इंजेक्शन होता है उसको जब आप खोल देते हैं तो कम से कम दो घंटे के अंदर कोशिश कीजिए कि उसको हम दे दें। अगर नहीं देते हैं या फिर लेट से देते हैं तो कोई फ़ायदा उसका नहीं होगा। मगर इस बीमारी का लक्षण आप ज़रूर दिमाग में ढुका कर रखें और डॉक्टर से सलाह लें। और ये ज़्यादा करके ये बीमारी आपको ज़्यादा बकरी जो छोटा फार्म हो, ज़्यादा बकरी होती है उसमें होता है, या फिर बकरी को लाने ले जाने के बीच में होता है। तो इस चीज़ में आपको ध्यान देना है और लक्षण को याद करके रखना है। यानी जान लीजिए बकरी कुछ नहीं खा रही है तब भी आप समझिए कि कोई बीमारी, इसको कुछ ना कोई बीमारी पकड़ा है। तो आप कोशिश कीजिए कि उस डॉक्टर को लाकर, जो पशु के डॉक्टर होते हैं उनको लाकर आप उनको चेक कराइए और चेक कराने के बाद उनका जो भी है, मगर आप अगर पता चलता है इसको बीमारी है तो उसको अलग एक जगह कर दीजिए और साफ़ सफाई पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। पानी, फ्रेश पानी होना चाहिए, खाने पीने पे भी ध्यान आपको देना पड़ेगा। Thank you for watching.